जय हिंद एवरीवन, स्वागत है आपका Vnation111 के एक नए एपिसोड में, जहां आपके लिए लेकर के आते हैं इंडियन डिफेंस की प्रमुख अपडेट्स को सबसे पहले। और आप सब जानते हैं कि पिछले तीन महीनों से हमारा चैनल काफ़ी डिस्टर्ब था, उसके पीछे का कारण हमने आपको ऑलरेडी बताया है कि गूगल की जो पॉलिसीज़ हैं वो थोड़ी ऊटपटांग है। और अब क्योंकि पाँच मई की तारीख आ चुकी है जहां पर हमें अपने चैनल को फिर से रीअप्लाई करना है। चलिए कोई बात नहीं, होता है नहीं होता वो तो बात की बात है, लेकिन हम शुरुआत करते हैं आज की अपडेट से। दोस्तों हम सब जानते हैं कि इस समय भारतीय वायुसेना के जो फाइटर एयरक्राफ्ट है इनके लिए जो एडवांस इंजन है इनकी काफ़ी ज़रूरत है। खासकर AmCa की बात करें तो उसके लिए एक सौ दस यूनिट थ्रस्ट क्लास के जो इंजन है इसकी रिक्वायरमेंट लगातार बढ़ती जा रही है, क्योंकि AmCa मार्क टू की टाइमलाइन इसी चीज़ पर निर्धारित करेगी कि हमारे पास जो एडवांस Jet Engine है ये कब तक आ जाते हैं। और आप सबको पता है कि छब्बीस जनवरी की एक रिपोर्ट सामने आई थी जहां पर कहा गया था कि Safran hundred percent T O T offer करने के लिए तैयार है। तो यहाँ पर हम जानेंगे भारत के उन अलग-अलग इंजन प्रोग्राम्स के बारे में जिसको भारत एक साथ लेकर के आगे बढ़ना चाहता है, जहां पर जनरल इलेक्ट्रिक, Safran और जी टी आर ई की जो भूमिका है ये काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाली है। इसके अलावा इस वीडियो में हम ये भी डिस्कस करेंगे कि आखिरकार ये Kaveri K9 और Kaveri K10 क्या है, इसका क्या महत्व है हमारे जो इंडिजिनस इंजन मैन्युफैक्चरिंग है इस पे। तो इन सारे विषयों को डिस्कस करेंगे आज के अपने इस वीडियो में और आशा करेंगे हमेशा की तरह ये वीडियो आपको अच्छा लगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो।
जैसा कि हम सब जानते हैं कि एडवांस मीडियम कॉम्बैट एयरक्राफ्ट के लिए जो स्वदेशी Jet Engine है ये बहुत महत्वपूर्ण है और इसके लिए ज़रूरी कदम भी उठाए गए हैं और बहुत जल्दी इस इलेक्शन के बाद एक बड़ा कदम उठाया जाएगा जब डील को फाइनलाइज किया जाएगा, जिसके अंतर्गत एक एडवांस इंजन का निर्माण करना है जो कि AmCa जैसे फाइटर जेट को पावर कर सके। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि वो इंजन कौन सा होगा। आपको याद होगा जनवरी में एक रिपोर्ट सामने आई थी जहां पर कहा गया था कि फ्रेंच इंजन जेट मैन्युफैक्चरर जो है Safran, ये 100% टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र के लिए तैयार हो चुके हैं, जो कि भारत के फिफ्थ जनरेशन फाइटर क्राफ्ट के लिए एक उन्नत इंजन को विकसित करने के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण माना जा रहा है। और उसके बाद से एक बार फिर से चर्चाएं तेज हुई हैं कि Safran अभी भी अपने इस प्रस्ताव पर बना हुआ है और भारत को वो काफ़ी नई टेक्नोलॉजीज ऑफर करने के लिए तैयार है। जब जनवरी में ये रिपोर्ट सामने आई थी तो ये किसी मीडिया सोर्स से नहीं आई थी, बल्कि खुद भारत के जो एम्बेसडर हैं फ्रांस में जावेद अशरफ, उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा था कि Safran भारत को टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र करने के लिए इच्छुक है और इस समय कई महत्वपूर्ण विषय हैं जिन पर फाइनल निगोशिएशन चल रहा है और जैसे ही ये निगोशिएशन खत्म होते हैं उसके तुरंत बाद Safran और DRDO के बीच में एक जो कोलैबोरेशन है इसकी घोषणा कर दी जाएगी, जिसके अंतर्गत इस इंजन का निर्माण भारत में किया जाएगा। हालांकि उसके बाद से कोई बड़ी अपडेट सामने देखने को नहीं मिली और माना जा रहा है कि जनरल इलेक्शन के बाद जो ऑफिशियल घोषणा है वो कर दी जाएगी, क्योंकि जब फ्रांस के राष्ट्रपति भारत के दौरे पर थे तो उस दौरान भी Jet Engine डेवलपमेंट प्रोग्राम को लेकर के कुछ महत्वपूर्ण बात हुई थी और ये कयास लगाए गए थे कि जनरल इलेक्शन के बाद ये जो अनाउंसमेंट है ये की जाएगी। अब आपको बताते चलें कि इस समय AmCa से हट के भारत को तेजस मार्क टू जैसे जो एयरक्राफ्ट है इनके लिए भी इंजन की ज़रूरत है। हालांकि तेजस मार्क टू की रिक्वायरमेंट को पूरा करने की जिम्मेदारी जनरल इलेक्ट्रिक के कंधों पर होगी, जबकि AmCa और टेडबीएफ जैसे जो एयरक्राफ्ट है इनमें आगे चल के हमें स्वदेशी इंजन देखने को मिलने वाले हैं। रिपोर्ट्स की बात माने तो safran जो इंजन ऑफर कर रहा है ये एक नए अपग्रेडेड कोर के साथ में होगा, जिसका जो थ्रस्ट आउटपुट है वो 110 से लेकर के 130 किलो न्यूटन के बीच में होगा। पहले ये माना गया था कि एम एट्टी एट डैश फोर पर आधारित एक नया इंजन भारत में बनाया जाएगा, लेकिन अब ये कहा जा रहा है कि एक नए सिरे से जो नई कोर है ये विकसित की जाएगी और इसमें गैस टर्बाइन रिसर्च एस्टैब्लिशमेंट की सहभागिता काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाली है। इसके अलावा और भी कई कोर टेक्नोलॉजीज हैं वो safran के द्वारा भारत को ट्रांसफ़र की जाएंगी, जिसके अंतर्गत एक उन्नत इंजन विकसित किया जाएगा। लेकिन क्या आपको पता है कि भारत भी इसमें पीछे नहीं है। भले ही हमने स्वदेशी इंजन अभी तक सही से विकसित नहीं किया है, वो ऑपरेशनल नहीं है, लेकिन भारत ने इस प्रोग्राम में हार नहीं मानी, बल्कि भारत के DRDO बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस प्राप्त कर चुकी है अपने Kaveri Engine program से। जी हाँ, आपको बताते चलें कि गैस टर्बाइन रिसर्च एस्टैब्लिशमेंट ने 1986 में इस प्रोग्राम की शुरुआत करी थी, जहां पर एक उन्नत जेट इंजन विकसित करने के लक्ष्य के साथ कार्य की शुरुआत हुई थी और ये उद्देश्य था कि भारत के जो लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस है इनको एक सुपर मनूवरेबिलिटी प्रदान करने वाला जो इंजन है ये प्रदान किया जाए, जो कि हायर थ्रस्ट आउटपुट के साथ में हो और तेजस की रिक्वायरमेंट को पूरा कर सके। इसको नाम दिया जाता है Kaveri engine प्रोजेक्ट और इसके लिए इनिशियली तिरपन मिलियन डॉलर्स की जो राशि है ये आवंटित की जाती है। कहा जाता है कि गैस टर्बाइन रिसर्च एस्टैब्लिशमेंट का प्लान ये था कि वो तकरीबन 17 प्रोटोटाइप Kaveri engine के तैयार करने वाले थे और उसमें से जो टेस्टिंग प्रोसेस है उसको फास्ट ट्रैक किया जाना था। लेकिन सबसे खास बात ये है, जो फर्स्ट बिट थी उसमें सिर्फ एक कोर मॉड्यूल को ही अचीव किया जा सकता था जिसका नाम था काबिनी, और जो थर्ड प्रोटोटाइप था वो पहला प्रोटोटाइप था जिसके पास वेरिएबल इनलेट ग्लाइड वेन्स थी, जो कि पहले 3 कंप्रेसर स्टेजेस के लिए थी और इसका पहला रन 1995 में कंप्लीट किया गया। उसके बाद 1996 आता है और पहली बार जो Kaveri engine का पूरा रन है, फर्स्ट रन है, इसको पूरा किया जाता है। और बाद में दो उन्नीस सौ अट्ठानवे में जो 5 ग्राउंड टेस्ट प्रोटोटाइप हैं इनको भी टेस्ट कर लिया जाता है। ये माना गया था कि जो इनिशियल फ्लाइट टेस्ट होगा Kaveri engine का ये वर्ष 1999 में किया जाएगा और वर्ष 2000 में लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस के साथ इसकी पहली उड़ान को आयोजित कर लिया जाएगा। हालांकि आप सबको पता है कि 1998 में जब पोखरण न्यूक्लियर टेस्ट हुआ था तो भारत के ऊपर बहुत सारे प्रतिबंध लगे थे, जिसके चलते Kaveri engine प्रोजेक्ट काफ़ी धीमा हो गया था और जो एक्विजिशन डिफिकल्टीज थी टेक्नोलॉजीज़ की वो लगातार बढ़ती जा रही थी। लेकिन फिर भी गैस टर्बाइन रिसर्च एस्टैब्लिशमेंट 2004 तक इस प्रोग्राम को किसी तरह लेकर के आती है, लेकिन इसको सबसे बड़ा धक्का तब लगता है जब 2004 के आसपास हाई एल्टीट्यूड टेस्ट जो कि रशिया में आयोजित किया जा रहा था उस दौरान इंजन फेल हो जाता है।
और कहा जाता है कि यहीं से लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस में इसको शामिल करने की जो उम्मीदें थी वो लगभग लगभग ख़त्म हो जाती हैं। लेकिन तब तक Kaveri engine ने 1700 घंटे का जो फ्लाइट टेस्ट है इसको सॉरी 1700 घंटे का जो टेस्ट है इसको पूरा कर लिया था। बाद में वर्ष 2008 में एक बार फिर से इसको रशिया भेजा जाता है और उस दौरान इसके हाई एल्टीट्यूड टेस्ट को आयोजित किया जाता है। 2007 में गैस टर्बाइन रिसर्च एस्टेब्लिशमेंट ने ये डिसाइड कर लिया था कि इसके हमें दो सेपरेट प्रोग्राम देखने को मिलेंगे। पहला होगा K9 प्लस प्रोग्राम, जिसका उद्देश्य होगा एक्सपीरियंस को प्राप्त करना, नए टेक्नोलॉजीज को टेस्ट करना, इसको इम्प्रूव करना। और जो दूसरा प्रोग्राम था वो था K10 प्रोग्राम, जहां पर एक फाइनल प्रोडक्शन जो वेरिएंट है इसको बनाया जाना था, फॉरेन कोलैबोरेशन का अगर ज़रूरत पड़ी तो उसके साथ भी, और उसी के उद्देश्य के साथ इस प्रोग्राम की शुरुआत होती है। हालांकि बाद में एक झटका तब लगता है जब ये कहा जाता है कि तेजस से इस प्रोग्राम को डीलिंक कर दिया गया है और 2011 की जो कैग की रिपोर्ट है वो भी इसके हक में नहीं जाती। लेकिन गैस टर्बाइन रिसर्च एस्टेब्लिशमेंट ने हार नहीं मानी और आज का दिन ये दिन है कि कहा जाता है कि कभी भी इसको जो फाइनल सर्टिफिकेशन है ये प्राप्त हो सकते हैं, जिसका बाद अनमैन कॉम्बैट एयर व्हीकल में इसका इस्तेमाल होता दिखाई पड़ेगा। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस को भी अब ध्यान में रख करके आगे बढ़ रहे हैं गैस टर्बाइन रिसर्च एस्टेब्लिशमेंट के वैज्ञानिक, क्योंकि उनका कहना है कि तेजस के जो इनिशियल प्रोटोटाइप्स हैं उसके साथ इसको टेस्ट किया जाएगा। यानी कि safran के साथ जो इंजन हम बना रहे हैं वो तो अच्छी बात है, लेकिन Kaveri engine को लेकर के भी हम साथ में चल रहे हैं और जो 100% टीओटी ऑफर की गई है, निसंदेह इसका फ़ायदा हमें Kaveri Engine program में देखने को अवश्य मिलने वाला है। तो कुल हम ये कह सकते हैं कि आने वाला भविष्य Kaveri engine के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि इस समय प्लान तो ये भी है कि कावेरी 2.0 पे काम शुरू कर दिया गया है, जो कि तकरीबन इक्यानवे किलोन्यूटन का थ्रस्ट जनरेट करने में सक्षम होगा। और अगर ऐसा हो जाता है तो यकीन मानिए जब लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस को मिड लाइफ अपग्रेड मिलेगा तो उसमें जो जनरल इलेक्ट्रिक के इंजन्स हैं इनको कंप्लीटली रिप्लेस कर दिया जाएगा हमारे स्वदेशी Kaveri engine से। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता है अगले वीडियो में कुछ और अपडेट्स के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।